नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हम लोग UPSC and state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए जो आपका जीएस का पार्ट है उसको कवर करने जा रहे हैं। और इसमें अभी आज तक आपने देखा है कि हम लोग हिस्ट्री को हिस्ट्री को शुरू कर चुके हैं और इसमें भी प्राचीन भारत के इतिहास को हम लोग देख रहे हैं। इसमें एक चैप्टर आपका कवर कर चुके हैं और उसका नाम है, क्या नाम है उसका? प्रगति प्रागैतिहासिक काल और ताम्रपाषाण काल के बारे में विस्तार से बात की हुई है। आज की इस क्लास में हमें बात करनी है हड़प्पा सभ्यता के बारे में। लेकिन याद रखिए, आपका इसके लिए एक प्लेलिस्ट सूची सेपरेट बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और आपको बता दूं, अगर आप लोगों ने सिविल सर्विस या state PCS, state PCS कहने का मतलब होता है कि UPSC हो गया, UP PCS, Bihar PCS, Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh PCS, MPPSC सुने हो? इन सभी को अगर आप लोग तैयारी शुरू कर रहे हैं या शुरू कर चुके हैं तो इस प्लेलिस्ट सूची को जरूर कवर कर लीजिएगा। मुझे लगता है कि प्रीलिम्स काफ़ी हद तक आपका कवर हो जाएगा। और इन सभी क्लासों को आप लोग फाउंडेशन कोर्स की तरह देखिए, यानी कि आपका बेस मजबूत होगा और आप जब हम लोग मुख्य परीक्षा में आपके सभी सब्जेक्टों को कवर करेंगे तो वहाँ आसानी में आसानी से आप लोगों को समझ में ही भी आएगा। चलिए जल्दी से हम लोग हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात कर लेते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT जितनी से जितने बार हो सकता है अधिक से अधिक बार आप लोग पढ़ने की कोशिश कीजिए। हड़प्पा सभ्यता में देखें तो हड़प्पा सभ्यता भारतीय संस्कृति की लंबी एवं विविधपूर्ण कहानी का प्रारंभिक बिंदु है और इस संस्कृति का उदय ताम्रपाषाणिक पृष्ठभूमि पर भारतीय उपमहाद्वीप में उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर में हुआ। इसका नाम हड़प्पा संस्कृति पड़ा क्योंकि इसका पता सबसे पहले सबसे पहले 1921 में पाकिस्तान के पश्चिमी पंजाब प्रांत में अवस्थित हड़प्पा के आधुनिक स्थल में पता चला था इसका। आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चंस कहीं भी इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, कोई भी पूछ लेगा कि हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा नाम क्यों पड़ा इसका, समझ रहे हैं आप लोग? तो आपको बता देना है कि सबसे पहले 1921 में पाकिस्तान के जो पश्चिमी पंजाब प्रांत था, यह एक हड़प्पा नामक स्थान था, वहां इसका पता चला था, इसलिए हड़प्पा सभ्यता कह देते हैं। और इस परिपक्व हड़प्पा सभ्यता का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता है, इसलिए इसे सिंध सभ्यता या फिर आप लोग सिंधु घाटी सभ्यता भी कह देते हैं। भारत में प्रागैतिहासिक स्थलों की खोज करने का कार्य भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग करता है और इस विभाग का जन्मदाता अलेक्जेंडर कनिंघम कनिंघम ने लॉर्ड कर्जन काल में इस विभाग की नींव डाली थी। ये क्वेश्चन आप देखिए वनडे एग्जाम में का फेवरेट क्वेश्चन है। आपसे पूछ लेता है कि भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग का जन्मदाता किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को, ठीक है।
और जब भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल थे, तब दयाना, दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा की और राखलदास बनर्जी ने 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की थी। तो ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। हड़प्पा सभ्यता की खोज कब की थी? 1921 में किसने? दयाराम साहनी ने। और जो आपका मोहनजोदड़ो है इसकी खोज की थी आप देखेंगे राखलदास बनर्जी ने 1922 में। इसके नामकरण की बात होती है क्योंकि आप देखते हैं कि इसके अलग-अलग नामकरण हैं और एक क्यों पड़े हैं। तो हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो सबसे पहले खोजे गए स्थल के आधार पर इसका हड़प्पा सभ्यता नाम दिया गया। सिंधु सभ्यता की बात करें तो प्रारंभिक स्थल सिंधु नदी के आसपास, बाद में अन्य स्थलों की खोज हुई है। वर्तमान में सबसे उपयुक्त नाम है इसका सिंधु सभ्यता। सिंधु सरस्वती सभ्यता की बात करें तो विभाजन के बाद खोज में 80% बस्तियां सिंधु गंगा के मैदान में, और पहले सरस्वती नदी बहती थी यहाँ, तो उसी के आधार पर सिंधु सरस्वती सभ्यता इसका नाम पड़ा। कांस्य युगीन सभ्यता तो पहली बार सिंधु बस्तियों द्वारा बस्तियों द्वारा तांबे में टिन मिलाकर कांसा तैयार किया गया और इसलिए कांस्य युगीन सभ्यता भी आप लोग कह देते हैं। और प्रथम नगरीय क्रांति, पहली बार नगरों का उदय इसी सभ्यता में हुआ था, तो प्रथम नगरीय क्रांति कह देते हैं, ठीक है। और तिथि क्रम में बात करें अगर हम लोग तो इस कांस्य युगीन सभ्यता की तिथि निर्धारण भारतीय पुरातत्व का विवादास्पद विषय है, यानी कि इसकी तिथि को लेकर आप देखिए विवाद बना हुआ है। इस लिपि का उद्वाचन ना हो पाना इस जटिल बना देता है। प्रारंभिक काल में निर्धारण प्रमुख रूप से मेसोपोटामिया में मेसोपोटामिया में उर और किस स्थलों पर प्राप्त हड़प्पाई मोहरों मुद्राओं के आधार पर किया गया, परंतु बाद में काल निर्धारण रेडियो कार्बन तिथि, विभिन्न मुद्राओं, विदेशों से संपर्क आदि विभिन्न आधारों पर किया गया। यानी कि कहने का मतलब है कि इस समय जिस भाषा में लिखी गई है, अभी हिंदी भाषा की आप देखते हैं देवनागरी लिपि है, तो इसे आसानी से आप लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन उस समय की जो लिपि है उसे पढ़ नहीं पाए, तो इसलिए उस समय की डेट के बारे में क्लियर हम लोग पता नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और इस क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रयास जॉन मार्शल ने मार्शल ने किया, जिन्होंने 1931 में मोहनजोदड़ो के उत्खनन और विदेशी संबंधों के आधार पर इसका काल 3250 से 3250 से आप देखेंगे 2750 ईसा पूर्व निर्धारित किया। और रेडियो कार्बन तिथि के अनुसार अगर आप देखें तो जैसी नवीन विश्लेषण पद्धतियों के द्वारा हड़प्पा सभ्यता की तिथि 2500 ईसा पूर्व से आप देखेंगे 1750 ईसा पूर्व माना गया है, जो सर्वाधिक मान्य भी है, इसे ही सर्वाधिक मान्य माना जाता है। तो ये आप जरूर आप लोग याद रखिएगा। नवीन नवीनतम आंकड़ों के आधार पर माना पर माना गया है कि यह सभ्यता 400 से 500 वर्षों तक विद्यमान रही और दो बाईस सौ ईसा पूर्व से 2000 ईसा पूर्व के मध्य यह अपने परिपक्व अवस्था में थी। किस अवस्था में? परिपक्व अवस्था में थी।
और आप देखेंगे यहाँ डेट को लेकर कुछ पॉइंट दिए गए। ये आप देखिए कि विद्वान हो गए, इन्होंने डेट निर्धारित तिथि की हुई है, अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तिथियां दी हुई हैं। जॉन मार्शल बत्तीस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व इन्होंने कहा है। हड़प्पा सभ्यता के पीरियड की बात करें, समयकाल की। अर्नेस्ट मैकी अट्ठाईस सौ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व, माधव स्वरूप वत्स पैंतीस सौ से सत्ताईस सौ ईसा पूर्व, सी जे गेड तेईस सौ पचास से सत्ताईस सौ ईसा पूर्व, यानी कि सत्ताईस सौ से आप देखिए तेईस सौ पचास। मार्टी मार्टीमर व्हीलर पच्चीस सौ से पंद्रह सौ और कार्बन चौदह कार्बन चौदह पद्धति पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व की बात। सर्वमान तिथि यही है, ठीक है। विस्तार की बात करें तो सभ्यता, इस सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता का उदय ताम्रपाषाणिक पृष्ठभूमि पर भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ और यहीं से इसका विस्तार दक्षिण एवं पूरब की ओर हुआ। और हड़प्पा संस्कृति के अंतर्गत पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी थे। और इसका विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट से लेकर उत्तर पूर्व में मेरठ तक था और यह समूचा क्षेत्र त्रिभुजाकार था। इसका पूर्वा क्षेत्रफल अगर आप लोग देखें तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर इस क्षेत्र में फैली हुई थी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि जो हड़प्पा सभ्यता था इसका जो समूचा क्षेत्र था किस किस आकृति का था? त्रिभुजाकार। इसका क्षेत्रफल कितना था? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। इस सभ्यता के विस्तार के आधार पर स्टुअर्ट पिगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानियां भी कही हैं। एक क्वेश्चन भी पूछ लेता है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानियां किसने कहा था? स्टुअर्ट पिगट ने, ठीक है। और ये क्षेत्र हो गए आपके, देखिए ये क्षेत्र हो गए, इनके पुरातत्व स्थल हो गए। अफगानिस्तान में आप देखेंगे तो मुंडी का गाक और सुरतगोई। बलूचिस्तान पाकिस्तान की बात करें तो मेहरगढ़, सूतकान गैंडोर, सूतका कोह, बालाकोट, राना घुंडई आदि। सिंध की बात करें तो कोट दीजी, आमरी, मोहनजोदड़ो, अली मुराद, चंदूदोड़ो और जुदीरो दड़ो आदि। पश्चिमी पंजाब की बात करें अब पाकिस्तान की तो हड़प्पा, डेरा इस्माइल खान, रहमान डेरी, जलीलपुर आदि। आप देखेंगे फिर पंजाब में आप देखेंगे तो भारत की पंजाब में भारत, रोपड़, रूपनगर, बाड़ा, संघोल आदि। हरियाणा में आप देखेंगे राखागढ़ी, बनवाली, मित्ताथल, दौलतपुर। जम्मू कश्मीर में देखेंगे तो मांडा, ये चेनाब नदी आप लोगों ने सुना होगा। ये मैप आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, इसे भी देख लीजिए।
क्या है ये आपका सिंधु सभ्यता का विस्तार क्षेत्र है। ये अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया, ठीक है। यहाँ ऊपर से आप लोग देखिए, ये आपको देखने को मिलेगा मांडा, ठीक है। ये आप नदी देखेंगे, झेलम हो गई, चेनाब हो गई, ये लाहौर, सतलुज, हड़प्पा, रावी, रावी उसके बाद जलीलपुर, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे ये आपका गुमला, तेरियानु घुंडई, ठीक है, ये सिंधु हो गई। फिर आप देखेंगे डाबरकोट, नोसारो, जोदरियो दड़ो, झूकर, मोहनजोदड़ो, कोटदीजी, चंदूदड़ो। फिर आप देखेंगे गाजी शाह, आमरी, यहीं आप देखेंगे आमरी के बाद बालाकोट, और उसके बाद कराची, यहीं आप सोत का कोक, सूत कांगडोर, ठीक है। और फिर आप देखेंगे यहाँ आपका रोपड़, रोपड़ के बाद बोरा, चं-, चंडीगढ़, हुलास, बालू, भगवानपुरा, बुनावली, और यहाँ देखेंगे मिता, मिताथल, आलमगीरपुर, राखीगढ़ी, कालीबंगन, ठीक है। और सिसवाल हो गया, ये आपका हो गया गन वर्ल वाला, ठीक है। और इस तरह से तमाम आप देखेंगे ये आपका गा बारोबेरी, देसलपुर, धौलावीरा, सूत, सुरकोतड़ा, साबरमती ये नदी हो गई, माही, ठीक है। इस तरह की नर्मदा हो गई यहीं आपकी। तो NCERT आप लोग पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि बेहरा, बेहतर आप लोग समझ पाएंगे। तो सिंधु सभ्यता का विस्तार क्षेत्र है ये पूरा, ठीक है, इस क्षेत्र में फैली हुई थी आपकी सिंधु। ये अरब सागर हो गया, ठीक है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो आलमगीरपुर और हुलास सहारा, सहारनपुर ये उत्तर प्रदेश में स्थल देखने को मिलेंगे। गुजरात में काठियावाड़ में लोथल, रंगपुर, रोज रोजदी, प्रभास पाटन, भगत राव। कच्छ के रण में देखेंगे धोलावीरा, देसलपुर, सोतकोटदा, कोटदा। राजस्थान में कालीबंगा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इन स्थलों से कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है कि ये स्थल कहाँ है, ठीक है, तो इन्हें आप जरूर याद रखिएगा। अगर हम लोग सिंधु सभ्यता के निर्माताओं की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता के प्रवर्तकों या मूल संस्थापकों के संबंध में हमारी उपलब्ध जानकारी केवल समकालीन खंडरों से प्राप्त मानव कंगाल, कंकाल और कपाल है, और प्राप्त साक्ष्यों से पता चलता है कि मोहनजोदड़ो की जनसंख्या एक मिश्रित प्रजाति की थी जिसमें कम से कम चार प्रजातियां थीं। और आप देखिए कि उस समय के हम लोग जो खंडर हैं उन्हीं के आधार पर हम लोग उस समय की जानकारी इकट्ठी करते हैं। मानव कंगाल और जो कपाल हैं इन्हीं को इकट्ठा करके हम लोग उस समय के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं और मालूम करते हैं। इसमें आप देखेंगे कम प्रजातियों में तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, भूमध्य सागरीय, अल्पाइन और मंगोलाइड। आमतौर पर यही धारणा है कि मोहनजोदड़ो के लोग मुख्यतः भूमध्य भूमध्य सागरीय प्रजाति के थे मोहनजोदड़ो के। और सिंधु सभ्यता के प्रवर्तकों को द्रविड़, बहु ब्राहुई, सुमेरियन, पनी, असुर, विट, वाहिक, दास, नांग, आर्य प्रजातियों से संबंधित बताया गया है, परंतु अधिकांश विद्वान इस मत से आस मत से सहमत हैं और द्रविड़ ही सिंधु सभ्यता के निर्माता थे। क्या थे? निर्माता थे। फिर आप देखेंगे कि हड़प्पा संस्कृति के उद्भव की बात हो तो हड़प्पा संस्कृति को प्रथम नगरीय क्रांति भी कहते हैं। हड़प्पा सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जिसका विकास सैकड़ों वर्षों के क्रमिक परिवर्तन के फलस्वरूप हुआ। और क्रांति शब्द इसलिए उपयुक्त है क्योंकि भारतीय उपमहाद्वीप के अन्य स्थल जब पाषाणकालीन अवस्था में थे तब उत्तर पश्चिम में एक बड़े क्षेत्र में इस कांस्य युगीन नगरीय सभ्यता का उदय उद्भव हुआ था। आवश्यक साक्ष्यों के अभाव में इसकी उत्पत्ति को लेकर इतिहासकारों में मतभेद भी है और विद्वानों का एक वर्ग जहां इसका उद्भव विदेशी संस्कृतियों के परिप्रेक्ष्य में देखता है, वहीं दूसरा वर्ग इसकी उत्पत्ति को देशीय परिप्रेक्ष्य में देखता है। और विदेशी उत्पत्ति के सिद्धांत के अंतर्गत आप देखेंगे मेसोपोटामियाई आकस्मिक उत्पत्ति का प्रभाव दिखाया गया है, जबकि देशी उत्पत्ति के अंतर्गत द्रविड़ प्रभाव, आर्य प्रभाव, सोथी संस्कृति की पृष्ठभूमि और ईरानी बलूची संस्कृति आदि का प्रभाव दिखाया गया है। अगर आप लोग हड़प्पा सभ्यता के उदय की बात करें तो इसमें आप विदेशी आकस्मिक उत्पत्ति का सिद्धांत, यानी कि कहने का मतलब है कि हड़प्पा सभ्यता का उद्भव को लेकर भी इनके अलग-अलग मत हैं लोगों के। आप देखिए कई लोग कहते हैं विदेशी आकस्मिक उत्पत्ति का सिद्धांत, ये मेसोपोटामिया का प्रभाव आप लोग बताते हैं, और देसी उत्पत्ति के सिद्धांत में द्रविड़ प्रभाव, आर्य प्रभाव, सोथी संस्कृति, ईरानी बलूचिस्तानी संस्कृति, क्रमिक उत्पत्ति का सिद्धांत ये देखने को आपको मिलेगा। फिर आप देखेंगे कि ये नदियों के किनारे स्थित प्रमुख हड़प्पाकालीन स्थल हो गए, और ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि ये स्थल किस नदी के किनारे है, या इस स्थल की खोज किसने की थी, कब की थी, कहाँ देखने को मिलेगा। ठीक है, जैसे हड़प्पा स्थल हो गया, ये आप देखेंगे रावी नदी के तट पर आपको देखने को मिलेगा। दयाराम साइनी ने इसकी खोज की थी 1921 में। मांट गोमरी जिला पाकिस्तान में ये देखने को मिलेगा हड़प्पा। मोहनजोदड़ो आपको सिंधु नदी के पास देखने को मिलेगा, संबंधित है इससे। आर डी बनर्जी ने इसकी खोज की थी, उत्खनन करता रहे 1922 में, और सिंधु में लरकाना जिले में आपको देखने को मिलेगा। सूतकांगे डोर दास्त नदी के किनारे देखने को मिलेगा आसपास। आर एल स्टाइन ने इसकी खोज की थी, उत्खनन करता रहे, 1927 की बात है, बलूचिस्तान पाकिस्तान में है।
फिर आप देखेंगे चन्हुदड़ो ये सिंधु नदी से संबंधित है और एमसी मजूमदार ने इसके उत्खनन करता रहे हैं। 1931 की बात है और सिंध पाकिस्तान में आपको देखने को मिलेगा। रंगपुर ये मादर नदी से संबंधित है, इससे माधव स्वरूप वस्त्र इसके उत्खनन करता रहे हैं। उन्नीस सौ तिरपन की बात है और अहमद अहमदाबाद अहमदाबाद काठियावाड़ भारत में ये स्थल देखने को मिलेगा। कोट दीजी सिंधु नदी के इससे संबंधित है, घोरसे ने इसके उत्खनन करता रहे हैं। 1935 की बात है और सिंध पाकिस्तान में ये क्षेत्र देखने को मिलेगा ये आपका स्थल। रोपड़ सतलज नदी संबंधित है, इससे वाई डी शर्मा इसके उत्खनन करता रहे। 1935 की बात है, पंजाब भारत में ये देखने को मिलेगा। कालीबंगा घग्गर नदी ए घोष इसके उत्खनन करता रहे, उन्नीस सौ तिरपन में इसके इसका उत्खनन वर्ष है और गंगानगर राजस्थान में ये आपको देखने को मिल जाएगा। लोथल की बात करें तो भोगवा नदी इससे संबंधित है। एस आर राव इसके उत्खनन करता रहे 1955 से तिरसठ के बीच। अहमद अहमदाबाद काठियावाड़ में ये स्थल देखने को मिलेगा। आलमगीरपुर ये हिंडन नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा आसपास। यज्ञदत्त यज्ञदत्त शर्मा इसके उत्खनन करता रहे, उन्नीस सौ अंठावन की बात है, मेरठ उत्तर प्रदेश की बात है। सुरकोतदा ये जगपति जोशी इसके उत्खनन करता रहे उन्नीस सौ बहत्तर से लेकर पचहत्तर तक और कच्छ गुजरात इसका क्षेत्र है। बनवाली घग्गर नदी से संबंधित है। आर एस बिष्ट इसके उत्खनन करता रहे, उन्नीस सौ तिहत्तर की बात है, हिसार हरियाणा में इसकी स्थलाकृति है। धौलावीरा मनहर मानसर इसके संबंधित नदी है। आर एस बिष्ट इसके उत्खनन करता रहे, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे की बात है। कच्छ का रन गुजरात की बात है, ठीक है। फिर आप देखेंगे राखीगढ़ी घग्गर नदी इससे संबंधित है। रफीक मुगल इसके उत्खनन करता रहे, हरियाणा में आपको देखने को मिलेगा। दैमाबाद फेवरा नदी से संबंधित है, इससे उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी के बीच इसका उत्खनन हुआ था। अहमदनगर महाराष्ट्र में ये आपको देखने को मिल जाएगा। देसलपुर ये आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरसठ चौसठ की बात है, कच्छ गुजरात में आपको देखने को मिल जाएगा ये, तो ये भी आप याद रखिएगा। सिंधु सभ्यता का विकास भी उस आंतरिक देसी प्रक्रिया का अंग है जो मोहनजोदड़ो में अनुमानतः 6000 ईसा पूर्व में प्रारंभ हुई थी और सोथी और ईरानी बलूची संस्कृति के अंतर्गत किल्ली गुल मोहम्मद राणा गुंडई कोटदीजी आदि स्थलों से विकसित हड़प्पा स्थल के रूप में परिणता हुई। और हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थल अगर आप देखें तो सिंधु घाटी के जिन नगरों पर खुदाई की गई है उन्हें निम्नलिखित वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। केंद्रीय नगर, तटीय नगर और पतन, अन्य नगर एवं कस्बे। केंद्रीय नगर में आप देखेंगे हड़प्पा हो गया, मोहनजोदड़ो हो गया, आपका धौलावीरा हो गया। वहीं अगर हम लोग हड़प्पा की बात करें तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर यह पुरातत्व स्थल है और हड़प्पा के टीले या ध्वंसावशेषों के विषय में सर्वप्रथम जानकारी 1826 में चार्ल्स मैसन ने दी थी। किसने? चार्ल्स मैसन ने। ये कब की बात है? 1826 की बात है। आप देखेंगे 1921 में, इस नाम को जरूर याद रखिए, कई बार इससे क्वेश्चन आ गया है। दयाराम साहनी ने इसका सर्वेक्षण किया और 1921 में इसका नियमित उत्खनन आरंभ हुआ। 1926 में माधव स्वरूप वत्स ने और 1946 में मार्टिमर मार्टिमर हीलर ने व्यापक स्तर पर इसका उत्खनन करवाया। और हड़प्पा से प्राप्त दो टीलों में पूर्वी टीले को नगर टीला और पश्चिमी टीले को दुर्ग टीला नाम से संबोधित किया गया। यहाँ पर आप देखेंगे छह छह की पंक्तियों में निर्मित कुल बारह कक्षों वाले अन्नागार, कुल क्षेत्रफल है इसका आप देखेंगे सत्ताईस सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में है। और हड़प्पा के सामान्य आवास के क्षेत्र के दक्षिण में एक कब्रिस्तान भी स्थित है जिसे समाधि आर थर्टी सेवन नाम दिया गया, आर सैंतीस नाम दिया गया। इसके अलावा हड़प्पा जिले किले के बाहर कर्मचारियों के आवास, दस्तकारी के मंच और 275 वर्ग मीटर में फैले अन्नागार मिले और साथ ही मजदूरों के लिए आवास मिले यहाँ, ठीक है। और फिर आप देखेंगे कि अन्य महत्वपूर्ण अवशेषों में बर्तन पर बना मछुआरे का चित्र, शंख का बना बैल, स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा, उर्वरता की देवी माना गया इसे, पीतल का बना इक्का, ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे, गेहूं और तथा जौ के दानों के अवशेष भी यहीं से मिले। नगर की रक्षा के लिए पश्चिमी पश्चिमी पश्चिम की ओर स्थित टीले के को हीलर ने माउंट पी बी की संज्ञा दी, पी बी की संज्ञा दी। फिर आप देखेंगे मोहनजोदड़ो का की बात होती है, इसका शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो का मतलब क्या है? मृतकों का टीला। यह सिंधु के लरकाना जिले में स्थित सिंधु नदी के तट पर देखने को मिलेगा। इसकी सर्वप्रथम खोज राखलदास बनर्जी ने 1922 में की थी। और मोहनजोदड़ो का सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल है विशाल और विशाल स्नानागार, जिसका जलाशय दुर्ग के टीले में है और ग्यारह दशमलव अट्ठासी मीटर लंबा है, सात दशमलव जीरो एक मीटर चौड़ा है, दो दशमलव तैंतालीस मीटर गहरा है। यह विशाल स्नानागार धर्मानुष्ठान संबंधी स्नान के लिए था और मार्शल ने इसे तत्कालीन विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। और विशाल अन्नागार देखेंगे तो मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत है, जो आप देखेंगे पैंतालीस दशमलव इकहत्तर मीटर लंबा और पंद्रह दशमलव तेईस मीटर चौड़ा है। और मोहनजोदड़ो में नगर योजना के अंतर्गत उत्तर, दक्षिण और पूर्व पश्चिम की ओर जाने वाली समानांतर सड़कों का जाल बिछा था, जिन्होंने नगर को लगभग समान आकार वाले खंडों खंडों में विभाजित कर दिया था और इसमें एक सुनियोजित नगर के सभी तत्व दिखाई देते हैं। मोहनजोदड़ो के पश्चिमी भाग में स्थित दुर्ग टीले को स्तूप टीला भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर कुषाण शासकों ने एक स्तूप का निर्माण भी करवाया था।
और आप देखेंगे मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्य अवशेषों में आप देखेंगे महाविद्यालय भवन, कांसे की नृत्यरत नारी की मूर्ति, पुजारी योग की मूर्ति, मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ शिव की मूर्ति, सूती कपड़ा, हाथी का कपाल खंड, नरकंगाल, घोड़े के दांत, गले तांबे के ढेर, सीप की बनी पटरी, ये सभी आपको मोहनजोदड़ो से ही मिले हुए हैं। तो ये सभी आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा मोहनजोदड़ो का जो विशाल स्नानागार है ना नहाने के लिए, तो उसी की आकृति है। आप देखिए कि इस तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ लगी हुई हैं। आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रही होगी उस समय भी, इंजीनियर एक तरह से रहे होंगे, आदमी समझदार होंगे। अब बात करते हैं चन्हूदड़ो के बारे में। मोहनजोदड़ो से 80 मील दक्षिण में स्थित इस स्थल की सर्वप्रथम खोज 1931 में एम जी मजूमदार ने की थी और 1935 में इसका उत्खनन मैके ने किया। और यह सैंधव संस्कृति के अतिरिक्त प्राग हड़प्पा संस्कृति, जिसे झूकर, झूकर संस्कृति और झागर संस्कृति कहते हैं, के अवशेष भी यहाँ से मिले हुए हैं। यहाँ के निवासी कुशल कारीगर थे और इसकी पुष्टि इस बात से हुई कि मन की सीप, अस्थि तथा मुद्रा बनाने का प्रमुख केंद्र था ये। यहाँ से प्राप्त प्रमुख अवशेष अलंकृत हाथी खिलौना, कुत्ते की बिल्ली का पीछा करते हुए पद चिन्ह, सौंदर्य प्रसाधन में प्रयुक्त लिपस्टिक आदि। चन्हूदड़ो एकमात्र पुरा स्थल है जहाँ से बक्काकार ईंटें मिली हुई और यहाँ से किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है। आप सोचिए कि लिपस्टिक आप लोग देखते हैं ना, ये कब उपयोग होने लगी थी, समझ रहे हैं। फिर आप देखेंगे लोथल आता है और अहमदाबाद जिले में गुजरात के सरागवाला ग्राम से आप देखेंगे 80 किलोमीटर दक्षिण में भोगवा नदी के तट पर स्थित स्थल की सर्वप्रथम खोज डॉक्टर एस आर राव ने उन्नीस सौ सत्तावन में की थी। और समुद्र तट पर स्थित यह स्थल पश्चिम एशिया से व्यापार का प्रमुख बंदरगाह था। उत्खनन, उत्खननों से लोथल की जो नगर योजना और अन्य भौतिक वस्तुएं प्रकाश में आई हैं, उनसे लोथक, लोथल का, लोथल एक लघु हड़प्पा या फिर मोहनजोदड़ो नगर प्रतीत होता है। फारस की मुद्रा या सील और पक्के, पक्के रंग में रंगे हुए पात्रों की उपस्थित उपलब्धि से स्पष्ट है कि लोथल सिंधु सभ्यता काल में समुद्रिक व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र था। लोथल में गढ़ी और नगर दोनों रक्षा प्राचीर से, प्राचीर से घिरे थे। लोथल की सबसे प्रमुख उपलब्धि जहाजों की गोदी डाक यार्ड, डाक यार्ड है। और यहाँ से आप देखेंगे तो प्राप्त प्रमुख अवशेष हैं बंदरगाह हो गया, धान, चावल और बाजरे के साक्ष्य, फारस की मुहर, घोड़े के लघु मृण मूर्तियां, तीन युगल समाधियां। यहाँ की सर्वाधिक प्रसिद्ध उपलब्धि हड़प्पाकालीन बंदरगाह के अतिरिक्त मृदभांड, उपकरण, मुहरें, बाट, माप, दस्तकारों तथा ताम्रकर्मियों के कारखाने भी यहाँ से मिले हुए हैं। और आप देख रहे होंगे लोथल का ये गोदीबाड़ा है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा।
फिर उसके बाद आप देखेंगे कि अगला स्थल कौन सा आता है आपका, कालीबंगा। कालीबंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियां। राजस्थान के गंगा नगर जिले में स्थित इस प्राक हड़प्पा पुरास्थल की खोज सबसे पहले एक घोष ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। और कालीबंगा में प्राक सिंधु संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते खेत का साक्ष्य है। यहाँ कोई स्पष्ट घरेलू या शहरी जल निकास प्रणाली नहीं थी और यहाँ पर प्राक हड़प्पा और एवं हड़प्पा कालीन संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। कालीबंगा के घर में घर मोहनजोदड़ो के विपरीत कच्ची ईंटों के बने थे। यहाँ शवों की अंत्येष्टि संस्कार हेतु तीन विधियां, पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार के प्रमाण मिले हैं। और यहाँ से प्राप्त प्रमुख अवशेष जुते हुए हल के साक्ष्य, ईंटों से निर्मित चबूतरे, हवन कुंड या अग्निकुंड, अलंकृत ईंटों का प्रयोग, युगल प्रतीकात्मक समाधियां, बेलाकार मुहरें, ये सभी आप लोगों को कहाँ से, कालीबंगा से देखने को मिलेंगे। ये जुता हुआ खेत आप लोग देख रहे होंगे और कभी आप लोगों को मौका मिले तो ऐसी जगहों पर आप लोगों को जाना भी चाहिए। फिर आप देखेंगे बनवाली, हरियाणा के हिसार जिले में स्थित या पुरातत्व स्थल की खोज आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ तिहत्तर में की थी। यहाँ दो सांस्कृतिक अवस्थाओं प्राक हड़प्पा, हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन के दर्शन होते हैं। बनवाली में जल निकास प्रणाली जो सिंधु सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी का अभाव है। यहाँ से प्राप्त कुछ प्रमुख अवशेष हल्की आकृति खिलौने के रूप में, अच्छे किस्म का जौ, नालियों के अवशेष, मन के मातृ देवी की लघु मृण मूर्तियां, मनुष्य एवं पशुओं की मूर्तियां, सैल खड़ी पकाई मिट्टी की मुहरें इत्यादि मिली हैं। आप सोचिए कि उस समय भी नालियों की व्यवस्था हो चुकी थी घर से पानी निकालने के लिए। बनवाली में ये आपको देखने को मिलेगी। सुरकोटदा अगला स्थल है आपका। गुजरात के कच्छ जिले में स्थित इस स्थल की सर्वप्रथम खोज जगपति जोशी ने उन्नीस सौ चौसठ में की थी और इस स्थल के अंतिम स्तर पर घोड़े की अस्थियां मिली हैं जो किसी भी अन्य हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त नहीं हुई हैं। यहाँ के अन्य प्रमुख अवशेष हैं एक प्रकार की कब्रगाह और घोड़े की अस्थियां प्रमुख हैं आपकी। एक कई बार पूछ लेता है कि घोड़े की अस्थियां पहली बार कहाँ मिली थी, सुरकोटदा में, ठीक है। फिर आपका रंगपुर आता है। गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित इस स्थल की खोज उन्नीस सौ इकतीस में एम एस वत्स ने की थी। उन्नीस सौ तिरपन में एस आर राव ने की और यहाँ से प्राप्त अवशेष धान की भूसी के ढेर, कच्ची ईंटों के दुर्ग, नालियां, मृदभांड इत्यादि हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कोट दीजी, सिंधु प्रांत के सिंधु प्रांत के खैरपुर खैरपुर स्थित स्थल की सर्वप्रथम खोज खोज घुरसे ने उन्नीस सौ पैंतीस में की और उन्नीस सौ पचपन में से फजल अहमद खान ने इसकी नियमित खुदाई कराई और संभवतः पाषाण युगीन सभ्यता का अंत और तथा हड़प्पा सभ्यता का विकास यहाँ हुआ। यहाँ से प्राप्त मुख्य अवशेष वड़ाग, कांस्य की चूड़ियां, धातु के उपकरण, हथियार इत्यादि हैं। फिर फिर आप देखेंगे धौलावीरा आता है। एक गुजरात के कच्छ जिले में स्थित धौलावीरा की खोज उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आर एस बिष्ट ने की थी। और धौलावीरा वर्तमान भारत में खोजे गए हड़प्पाकालीन दो विशालतम नगरों में से एक है। इस श्रेणी में दूसरा विशालतम नगर हरियाणा में स्थित राखीगढ़ी है। और धौलावीरा तीन प्रमुख भागों में विभाजित है, जिसमें से आप देखेंगे दो आयताकार दुर्गबंदी या प्राचीर द्वारा पूरी तरह से सुरक्षित हैं और ऐसी नगर योजना अन्य हड़प्पा कालीन नगरों में देखने को नहीं मिलेगी आपको। धौलावीरा के मध्य या केंद्र में स्थित प्राचीर युक्त क्षेत्र, जिसे मध्यमा नाम दिया गया, का शासक वर्ग के संबंधियों या प्रशासकीय अधिकारियों के आवास के लिए प्रयुक्त किया जाता होगा और मध्यमा केवल धौलावीरा में ही पाया जाता है। अन्य नगर भी हैं कुछ, जैसे मुंडी गाग नामक हड़प्पाकालीन पुरास्थल, ये अफगानिस्तान में देखने को मिलेगा। मांडा, ये पीर पंजाल पंजाब की तराई में चेनाब नदी के दाएँ तट पर जम्मू स्थित स्थल है और इसकी खुदाई से हड़प्पा ऐतिहासिक युग से संबंधित संस्कृति का त्रिस्तरीय क्रम प्राप्त हुआ है। हड़प्पाकालीन सबसे उत्तरीय स्थल यही है। फिर आप रोपड़ भी आप लोगों ने सुना होगा। ये पंजाब में सतलज नदी के तट पर स्थित इस स्थल की खोज 1955-56 में यज्ञदत्त शर्मा ने की थी। यहाँ की की गई खुदाइयों से संस्कृति के पाँच स्तरीय क्रम चित्रित धूसर मृदभांड, उत्तरी काली पॉलिश वाले मृदभांड, कुषाण, गुप्त, मध्यकालीन मृदभांड प्राप्त हुए। इसके अलावा मानवीय समाधान या कब्र के नीचे कुत्ते का समाधान बड़ा रोचक है। ऐसा दृष्टांत किसी भी अन्य हड़प्पाई स्थल से हमें प्राप्त नहीं हुआ है। आलमगीरपुर, और यह आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित आलमगीरपुर यमुना की सहायक हिंडन नदी के बाएँ तट पर स्थित है। यह हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी पुरास्थल है। नगर नियोजन की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता की सबसे प्रभावशाली विशेषता उसकी नगर योजना और जल निकास प्रणाली है। संपूर्ण नगर प्राय दो आसमान भागों में विभाजित है। पहला आप देखेंगे भाग दुर्गीकृत है, दूसरा भाग अनावृत है। और यह भी कुछ स्थलों पर एकल विभाजन लोथल जैसे दो खंडों का दुर्गीकरण कालीबंगा में और नगर में मध्य स्तरीय विभाजन धौलावीरा में देखने को आपको मिलेगा। हड़प्पा का नगर नियोजन व्यवस्थित था और ये नगर आयताकार या वर्गाकार आकृति में मुख्य सड़कों और चौड़ी गलियों के ग्रेड पर आधारित था। नगर का मुख्य मार्ग उत्तर से दक्षिण जाता था। दूसरा मार्ग आप देखते हैं कि पूरब से पश्चिम उसे समकोण पर काटता था। तो आप सोचिए कि उस समय भी आप इंजीनियर आ चुके होंगे, लोग समझदार हो चुके होंगे और वो अपने व्यवस्थित तरीके से बनाने लगे होंगे मकान। मोहनजोदड़ो की मुख्य सड़कों की चौड़ाई 10 मीटर थी और सड़कें कच्ची होती थी। सिर्फ मोहनजोदड़ो में एक सड़क के पक्कीकरण के साक्ष्य भी मिले हैं। सड़कों के किनारे किनारे पानी बहने के लिए नाली की व्यवस्था होती थी, जिसमें कूड़ा करकट एकत्रित करने के लिए जगह जगह मैन हॉल भी बने थे। नालियों तथा मैन हॉल पर ढक्कन लगा रहता था। आज के समय भी तो आप देखते हैं। सैंधव सभ्यता अपनी विशिष्ट एवं उन्नत नगर योजना के लिए विश्व प्रसिद्ध है, क्योंकि इतना उच्च कोटि का नगर विन्यास समकालीन किसी सभ्यता में नहीं देखने को मिलेगा।
और भवन की बात करें तो हड़प्पा कालीन नगरों नगरों में भव के भवन तीन श्रेणियों में विभाजित थे, आवासीय भवन, विशाल भवन, सार्वजनिक स्नान गृह और अन्नाकार। मकानों का निर्माण सादगीपूर्ण तरीके से किया गया था इस समय और उनमें एक रूपता थी। कालीबंगा के कुछ मकान की फर्श फर्श में ईंट का प्रयोग किया गया। प्रत्येक मकान में एक आंगन, एक रसोई घर, एक स्नानागार बना होता था। घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर ना खुलकर पिछवाड़े पीछे की तरफ खुलते थे, यानी कि शांति प्रिय थे, आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। सामान्यतः मकान छोटे होते थे जिसमें चार से पांच कमरे होते थे। कुछ बड़े आकार के भवन थे जिसमें तीस कमरे भी हुआ करते थे। कुछ आपको दो मंजिला भवन भी देखने को मिलेंगे। लोथल एवं सुर कोटदा के दुर्ग नगर एवं नगर क्षेत्र एक ही प्राचीर रक्षा प्राचीर से घिरे थे। हड़प्पा संस्कृति की एक प्रमुख विशेषता उनकी जल निकास प्रणाली थी। हड़प्पा मोहनजोदड़ो में आपको देखने को मिलेगा। कालीबंगा के अनेक घरों में अपने अपने कुएं भी थे। हड़प्पा मोहनजोदड़ो और अन्य प्रमुख नगर पकाई गई ईंटों से पूर्णता बने थे, जबकि कालीबंगा और रंगपुर नगर कच्ची ईंटों से बने थे। ईंटों में एक निश्चित अनुपात होता था, दो अनुपाते चार अनुपाते दो अनुपाते एक, ठीक है। और आकार की ईंटों तथा जलरोधी ईंटों स्नानागार के फर्श हेतु का प्रयोग होता था। हड़प्पा के किसी स्थल किसी भी स्थल से मंदिर के अवशेष नहीं मिले, केवल मोहनजोदड़ो से एक स्तूप प्राप्त हुआ है जो कुषाणकालीन माना गया है। तो इस समय आप देखिए कि एक तरह से पंडितों का मंदिरों का अस्तित्व नहीं था, एक तरह से आप कह सकते हैं। अगर हम लोग हड़प्पा सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था की बात करें तो नगर निर्माण तथा मकान मकानों के आकार प्रकार में हड़प्पाई समाज एक बहुस्तरीय वर्ण विभाजन का संकेत देता है। हड़प्पाई समाज चार वर्गों पर आधारित था, योद्धा, विद्वान, व्यापारी और श्रमिक। इन चार वर्गों में वर्णों में विभाजित था। योद्धा था, विद्वान थे और व्यापारी थे, श्रमिक थे। यहाँ मुख्यतः चार प्रजातियों के लोग रहते थे। भूमध्य सागरीय सर्वाधिक संख्या थी इनकी, मंगोलाइड, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड और अल्पाइन। समाज की इकाइयां परंपरागत तौर पर परिवार थी। मातृदेवी की पूजा और मोहरों के पर अंकित चित्र से यह परिरक्षित होता है कि हड़प्पा हड़प्पा समाज संभवतः मातृसत्तात्मक था, यानी कि आप सोचिए कि यहाँ महिलाओं को ज्यादा मान्यता थी। और हड़प्पा के श्रमिक आवास के आधार पर हीलर दास प्रथा का अस्तित्व भी मानते हैं। सैंधव सभ्यता के लोग युद्ध प्रिय कम, शांति प्रिय अधिक थे। तो आप समझ रहे हैं, दास प्रथा भी थी और आप सोचिए कि लोग युद्ध में कम भरोसा करते थे और शांति प्रिय लोग थे, शांति बनाने की बात करते थे। अनाजों के अवशेष और घरों के अंदर पाई जा गई जानवरों की हड्डियों के आधार पर भोजन के मांसाहारी और शाकाहारी दोनों तरह के होने के संकेत मिले। यानी कि इनका कहने का मतलब है कि इस समय के लोग मांसाहारी भी थे, शाकाहारी भी थे आप लोगों की तरह। इस सभ्यता में संभवतः ऊनी और सूती वस्त्र प्रचलित थे और वस्त्र सादे और कढ़ाईदार होते दोनों होते थे। मोहनजोदड़ो को प्रसिद्ध योगी की मूर्ति में पतिया साल कढ़ाई का उत्तम उदाहरण है। हड़प्पा में एक बोतल में काजल की साक्ष्य, चंदूदड़ों से लिपस्टिक, धौलावीरा से मिट्टी के कंघा भी प्राप्त हुए। उस्तुरा, तांबे व कांसे का, बालों की पिन, चांदी की बनी अंडाकार चूड़ियां मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। भोज्य पदार्थ, भोज्य पदार्थों में गेहूं, जौ, जौ, मटर, तिल, सरसों, खजूर, तरबूज, गाय, सुअर, बकरी, मछली, घड़ियाल, कछुआ आदि का मांस प्रमुख रूप से खाया जाता था इस समय के लोगों के द्वारा। मनोरंजन के लिए लोग उस समय भी आज, आज आप लोग देखते हैं ना कि आप लोग मनोरंजन के लिए फेसबुक, व्हाट्सअप चलाते हैं, कई तरह के गेम खेलते हैं। तो उस समय के लोग मनोरंजन के लिए पांसे का खेल खेलते थे, नृत्य, शिकार, पशुओं की लड़ाई आदि से मनोरंजन अपना करते थे। धार्मिक उत्सव और समारोह में भी समय समय पर मनाए जाते थे। शवों की अंत्येष्टि संस्कार में तीन प्रकार के संसर्ग के प्रमाण मिले हैं। तीन तरह से इनके समाधान होते से समाधान। ए, आप देखेंगे पूर्व समाधिकरण में संपूर्ण शव को भूमि में दफना दिया जाता था। आंशिक समाधिकरण, इसमें पशु पक्षियों के लिए छोड़ दिया जाता था। दाह संस्कार सबको पूर्ण रूप से जलाने के बाद इसके राख को दफनाया जाता था। तो इस तरह से अंतिम एक तरह से कहते हैं ना, अंतिम क्रियाक्रम इसी तरह से होता था। अगर हम लोग इस समय की आर्थिक जीवन की बात करें तो हड़प्पाकालीन अर्थव्यवस्था सिंचित कृषि, अधिशेष पशुपालन, विभिन्न दस्तकारियों में दक्षता और समृद्ध आंतरिक और विदेशी व्यापार पर आधारित थी। अगर कृषि की बात करें तो सिंधु घाटी के लोग बा, बाढ़ उतर जाने पर नवंबर के महीने में बाढ़ वाले मैदान में बीज बो देते थे और अप्रैल महीने में गेहूं और जौ की फसल काट लेते थे। और इस तरह से सिंधु सभ्यता में कोई फावड़ा या फाल नहीं मिला। और परंतु कालीबंगा में हड़प्पा पूर्व अवस्था में कूड़े हल रेखा से ज्ञात होता है कि हड़प्पा काल में राजस्थान में खेतों में हल जोते जाते थे। एक लोग संभवतः लकड़ी के हलों का प्रयोग करते थे। और इस काल में नौ प्रकार की फसलों की पहचान की गई है। एक आप देखेंगे चावल गुजरात राजस्थान से गेहूं तीन किस्में, जौ की दो किस्में, खजूर, तरबूज, मटर, राई, तिल, सरसों तथा एक अन्य खास किस्म जिसे ब्रांसिका जूसी कहते हैं आदि प्रमुख हैं। और मुझे लगता है कि अगर आप लोग ग्रामीण क्षेत्र से होंगे तो आपने देखा होगा हल, कई लोग अभी भी कट जो लकड़ी के हल का उपयोग करते हैं। अब तो ट्रैक्टर फैक्टर की व्यवस्था हो गई, ठीक है। सपर सर्वप्रथम कपास का उत्पादन करने का श्रेय भी सिंधु सभ्यता के लोगों को जाता है और इसलिए यूनानियों ने इसे सिंडोन, जिसकी उत्पत्ति सिंधु से हुई है, नाम दिया। रंगपुर एवं लोथल से चावल के प्रमाण मिले, सिंचाई का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। पशुपालन भी करते थे इस समय के लोग। ये लोग आप देखेंगे तो बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ते, बिल्ली, गधे, ऊंट, सुअर पालते थे। घोड़े को पहचान संदेहग्रस्त है। कई लोग कहते हैं कि इस समय घोड़े नहीं पाले जाते थे, कई लोग इसके इसे मानते भी हैं। इन्हें हाथी और गैंडे का ज्ञान था। गुजरात में हाथी पालने के साक्ष्य मिले हैं। इन्हें कुबड़, कुबड़ वाला बैल देखा है आप लोगों ने? तो कुबड़ कुबड़ वाला सांड विशेष प्रिय था और मृण मूर्तियों में गाय को स्थान नहीं मिला। ऊंट भी विरल थे। आमरी में भारतीय गैंडे के अस्तित्व का एकमात्र उदाहरण भी मिला है। अगर इस समय के व्यापार की बात करें तो सिंधु सभ्यता के लोगों के जीवन में व्यापार का बड़ा महत्व था। इसकी पुष्टि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल में अनाज के बड़े बड़े कोठरों और ढेर सारी सीलों, मृण मुद्राओं, एक रूप रूप लिपि और मानकीकृत मापतौलों के अस्तित्व से होता है। व्यापार वस्तु विनिमय पद्धति पर आधारित था। स्थलीय व्यापार में अफगानिस्तान एवं ईरान तथा जलीय व्यापार में मकरान के नगरों की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी। बहरीन द्वीप के व्यापारी दोनों देशों के बीच बिचौलियों को का बिचौलिया का काम करते थे। सुमेरियन लेखों से ज्ञात होता है कि उन नगरों के व्यापारी मेलुहा के व्यापारियों से वस्तु विनिमय करते थे। मेलुहा का समीकरण सिंध प्रदेश से किया गया और मोहनजोदड़ो की एक मोहर के ठेकरे के ऊपर सुमेरियन ढंग की नाव के चित्र अंकित हैं। लोथल से फारस की मोहरें, कालीबंगा से बेलनाकार मोहरें आदि व्यापार के साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। सैंधव सभ्यता की समृद्धि का प्रमुख कारण उसका समृद्ध विदेशी व्यापार था। यानी क्या समझिए आप लोग किस समय भी विदेशी व्यापार हुआ करता था। शिल्प एवं उद्योग, मिट्टी एवं धातु के बर्तनों के निर्माण के साथ मनके और मोहरों का निर्माण भी प्रमुख शिल्प था इस समय। बर्तन हाथ और चाक दोनों से बनते थे इस समय, जिस पर लाल रंग होता था। इस पर काली मिट्टी से पुष्पाकार ज्यामिति प्राकृतिक डिजाइन भी बनाए जाते थे। इसके अलावा मिट्टी से ईंट का निर्माण, शंख, सीप तथा हाथी दांत से विभिन्न वस्तुओं का निर्माण भी होने लगा था। हड़प्पा के लोग गोमेद गोमेद, फिरोजा, लाल पत्थर और सैलखड़ी और सोने एवं चांदी जैसी बहुमूल्य और अर्ध कीमती पत्थरों से सुंदर मनके का निर्माण भी करते थे। चन्हु चन्हुदेड़ो एवं लोथो से लोथल से मनका बनाने का कारखाना, बालाकोट और लोथल से सीप उद्योग के प्रमाण भी मिले हैं। ये आपको कुछ दिख भी रहे होंगे, बैलगाड़ी, मुद्रा पर अंकित नौका दिख रही है, बैलगाड़ी भी दिख रही है। आजकल तो बैलगाड़ी भी खत्म होते जा रही है, क्योंकि आप देखिए कि ट्रैक्टरों ने इसकी और कांसे की नर्तकी की मूर्ति, योगी की मूर्ति ये आपको दिख रही है। तो ये सभी आप हड़प्पा कालीन ही मूर्तियां हैं। अगर इस समय के उद्योग और औद्योगिक केंद्र की बात करें तो ईंट निर्माण हड़प्पा, मोहनजोदड़ो। और आप देखेंगे कि अगर आपसे कहा जाए मनका उद्योग तो लोथल चन चन्हेदेड़ो, धातु उद्योग हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, चांदी उपकरण उद्योग चन चन्होदड़ो कालीबंगा, हाथी दांत उद्योग गुजरात, शंख उद्योग लोथल, रंगपुर, बालाकोट, कोटदीजी, चूड़ी उद्योग कालीबंगा, चंद चन्हुदड़ो। वस्तुएं आयात की बात करें तो टिन ईरान, मध्य एशिया और अफगानिस्तान। तांबे की बात करें तो खेतड़ी राजस्थान, बलूचिस्तान। चांदी की बात करें तो ईरान, अफगानिस्तान। सोना अफगानिस्तान, भारत, दक्षिण भारत, कर्नाटक। लाजवर्द बदख्शां अफगानिस्तान और मेसोपोटामिया। फिरोजा ईरान। सीसा आप देखेंगे ईरान, राजस्थान, अफगानिस्तान और दक्षिण भारत। अगर हम लोग राजनीतिक राजनीतिक व्यवस्था की बात करें तो उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर हड़प्पा पर आधार पर हड़प्पा सभ्यता की राजनीतिक संरचना का ज्ञान नहीं हो पाया है और इसके संबंध में विभिन्न विद्वानों के भिन्न भिन्न विचार रखे गए। हंटर महोदय जनतांत्रिक पद्धति, मैके महोदय प्रतिनिधात्मक सरकार, वाल्टर रूबेन और वी वी स्टर्व, ये आप देखें कि गुलामों पर आधारित शासन, स्टुअर्ट फिगट, हड़प्पा मोहनजोदड़ो दो पृथक राजधानियां थी और यहाँ पुरोहितों का शासन था। चूंकि हड़प्पाकालीन वाणिज्य की ओर अधिक आकर्षित थे और इसलिए ऐसा माना जाता है कि सभ्यता संभवतः हड़प्पा सभ्यता शासन वाणिज्यिक वर्ग के हाथ में था और यह मत सर्वाधिक मान्य भी है। हड़प्पा में अगर हम लोग धर्म की बात करें कि धर्म क्या था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि धर्म हमारे देश में बहुत मायने रखता है आजकल। पुरातत्व पुरा स्थलों से प्राप्त मिट्टी की मूर्तियां, पत्थर की छोटी मूर्तियों, मोहरों, पत्थर निर्मित लिंग और योनियों, मृदभांडों पर चित्रित चिन्हों से यह परिलक्षित होता है कि मातृ देवी, पुरुष देवता, पशुपतिनाथ, लिंग योनि, वृक्ष प्रतीक, पशु जल आदि की पूजा की जाती थी। और आज भी तो हम लोग देखते हैं इन सब की पूजा करते हैं। मिट्टी की आपने देखा होगा कि किसान जब भी खेत में हल चलाता है तो वो उसके पांव छूता है पहले धरती माता के, समझ रहे हैं। पशु को आज हम लोग पूछते हैं, वृक्षों को भी हम लोग पूछते हैं। लोग सुमेर सुमेरवासियों की भांति बहुदेववादी तथा प्रकृति पूजक थे। सुमेरियन सभ्यता के विपरीत यहाँ किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हमारे यहाँ। हड़प्पा में पकी पकी ईंट मिट्टी की स्त्री मूर्तियां भारी संख्या में मिली हैं और हड़प्पा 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 से प्राप्त एक मूर्तिका में स्त्री के गर्भ से निकलता एक पौधा दिखाया गया है। यह संभवतः पृथ्वी देवी की प्रतिमा है। उत्खनन में सर्वाधिक संख्या में मातृ देवी की मूर्तियां मिली हैं। उस संभवतः मातृ सत्ता मातृ सत्ता की बात की गई है, यानी कि आप सोचिए कि माताएं पितृ सत्तात्मक, आप लोगों ने सुना होगा पिता के बाद पुत्र, तो मातृ सत्ता के प्रति उनका श्रद्धा का प्रतीक है। संभवतः इसी से भविष्य में शक्ति पूजा, मातृ पूजा, देवी पूजा का प्रचलन आरंभ हुआ। स्त्रियां मृण मूर्तियों की अधिक संख्या प्राप्त होने की अनुमान लगाया जा सकता है कि मातृ देवी की इस समय पूजा होती थी, माताओं को कुछ ज्यादा ही महत्व दिया जाता था, ठीक है। और इसके अलावा मोहनजोदड़ो से प्राप्त सील पर तीन मुख वाला एक पुरुष ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ है। उसके सिर पर तीन सींग हैं, उसकी बाईं ओर एक गेंड़ा है, भैंसा, और आप देखेंगे तथा दाईं ओर एक हाथी, एक वराग एवं हिरण भी आपको देखने को मिलेगा। इसे पशुपति शिव का रूप माना गया है। मार्शल ने इसे आग से भी बताया है। इसके अलावा एक योगी को सांपों से घिरा दिखाया गया है। तो आप समझिए उस समय भी शंकर भगवान आ चुके थे। इसके अलावा आप देखेंगे लिंग और योनि पूजा, हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो से प्राप्त लिंग योनि की प्रतिमाएं मिली। वृक्ष पूजा, अनेक मोहरें, मोहनजोदड़ो से दो जुड़वा पशुओं के सिरों पर पीपल की पत्तियां, पशु पूजा जिसमें मानव एवं पशु की सम्मिलित मूर्तियां सर्वप्रमुख हैं। साथ ही जल, मोहनजोदड़ो का स्नानागार, प्रतीक पूजा, स्वास्तिक का चित्र, नांग पूजा, लोथल की तीन मृदभांडों के टुकड़ों पर सर्प, अग्नि पूजा, कालीबंगा लोथल आदि के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हुए हैं।
कालांतर में आप देखेंगे यह भी सिंधु सभ्यता विनष्ट हो गई है, नष्ट हो चुकी है और उनके धार्मिक विश्वास की झलक आज भी हिंदू धर्म में विभिन्न रूप रूपों यथा शिव, शक्ति, पीपल, नाग, लिंग पूजा आदि के रूप में देखी जा सकती है। अगर हम लोग इस समय की मात माप तौल की बात करें तो आप देखेंगे तौल की इकाई संभवतः 16 के अनुपात में थी। उदाहरण के लिए 16, 64, 160, 320 आदि में। बाट घनाकार, वर्तुलाकार, बेलनाकार, शंक्वाकार आकृति के थे। मोहनजोदड़ो से सीप का बना हुआ और लोथड़ों से हाथी दांत का बना एक पैमाना भी मिला है। माप का रेखिक पद्धति का सबसे पहले प्रयोग हड़प्पा वासियों ने ही किया। इसकी इनकी इकाई अर्थशास्त्र की एक अंगुल के बराबर है। सिंधु लिपि की बात करें तो सिंधु लिपि में लगभग चौसठ मूल चिन्ह और 250 से 400 तक अक्षर हैं जो सैल खड़ी की आयताकार मोहरों, तांबे की गुटिकाओं आदि पर मिले हैं। लेखन प्रणाली संभवतः अक्षर सूचक मानी गई है। हड़प्पा लिपि का सबसे पुराना नमूना अठारह में मिला था और 1923 में आप देखेंगे संपूर्ण लिपि प्रकाश में आ गई, किंतु अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। और हड़प्पा लिपि भावचित्रात्मक पिक्टोग्राफ है और उसकी लिखावट क्रमशः दाईं से बाईं ओर की है और अधिकांश लेख मिड मुद्राओं पर हैं। सैंधव लिपि मूल रूप से देसी है, उसका पश्चिम एशिया की लिपियों से कोई संबंध नहीं है। क्या है ये हड़प्पा की लिपियां आप लोगों को दिखाई दे रही होगी, इन्हें भी याद रखिएगा। भाव से समझिए आप लोग इस समय की लिपि को, क्योंकि पढ़ा नहीं जा सका। ठीक है, वेस्टोफेदन लिपि, इसमें आप देखेंगे कुछ लेखों में पहली पंक्ति दाईं से दाईं से दाईं से बाईं ओर और वही दूसरी पंक्ति बाईं से दाईं ओर लिखी गई है। सिंधु सभ्यता के पतन की बात करें कि इसका नष्ट किस तरह से हुई ये सभ्यता, पतन किस तरह से हुआ। हड़प्पा सभ्यता के उद्भव की भांति उसके पतन का पर प्रश्न भी एक जटिल समस्या है और इस पर विभिन्न विद्वानों ने अपने मत अलग अलग दिए। इतिहासविद हो गए, मत हो गए। गार्डन चाइल्ड और हीलर का मानना है कि बाह्य आए आक्रमण के कारण ये सभ्यता, इस सभ्यता का क्या हुआ, पतन हो गया। जॉन मार्शल मेके और एस आर राव का मानना है कि बाढ़ के कारण इस सभ्यता का पतन हुआ। आर एल स्टाइन और एन ए एन घोष ने जलवायु परिवर्तन के कारण इसका पतन माना। एम आर साहनी ने भूतात्विक परिवर्तन इसका पतन का कारण माना। जॉन मार्शल ने प्रशासनिक शिथिलता इसका पतन का कारण माना। के यू आर कैनेडी ने प्राकृतिक आपदा को इसका पतन का कारण माना। ठीक है, और हड़प्पा सभ्यता के पतन के लिए किसी एक कारक को उत्तरदायी नहीं माना जा सकता है, क्योंकि सभ्यता का विस्तार एक विस्तृत क्षेत्र में था और तथा विभिन्न स्थलों के पतन के कालक्रम में भी अंतर था। अलग अलग स्थलों के पतन के लिए अलग अलग कारक उत्तरदायी हो, होगा। और अतः हम कह सकते हैं कि सभ्यता का नगरीकरण सूक्ष्म संतुलन पर आधारित था, जो आंतरिक शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्रों के बीच संतुलन और बाह्य संबंधों दूर देशों से व्यापार पर आधारित था। और इस संतुलन का मूल तत्व अधिशेष उत्पादन विकसित व्यापार वाणिज्य था। परंतु समय समय पर आए बाढ़, वर्षा की कमी और जल प्लावन विवर्तनिकी विक्षोभ नदियों के मार्ग में परिवर्तन आदि के कारणों से यह संतुलन बिगड़ गया और जिससे कृषि एवं बाह्य व्यापार बाधित हुए और सभ्यता के शहरी स्वरूप का अंत हो गया, परंतु इस सभ्यता का विनाश नहीं हुआ बल्कि इसका स्वरूप परिवर्तित हो गया। इसके बदलते स्वरूप को सिंध, गुजरात और रंगपुर, गो सोमनाथ, पंजाब, रोपड़, सिसवाल में ग्रामीण बस्तियों की संख्या में वृद्धि के संदर्भ में देखा जा सकता है। अतः अब तिरोभाव के बदलते बदलते स्वरूप शब्द का प्रयोग ज्यादा प्रासंगिक लगता है। सिंधु सभ्यता का अंत हो गया परंतु संस्कृति की निरंतरता अभी भी बनी हुई है। तो ये कहानी, ये चैप्टर था आपका क्या, हड़प्पा सभ्यता का। और मुझे लगता है कि आप लोगों को 102 बार पढ़ लेना चाहिए, NCERT जरूर पढ़ लेनी चाहिए आप लोगों को। चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए, आपका कुछ और सुझाव हो तो आप लोग बताइए, उन पर भी विचार किया जाएगा। अगले चैप्टर में हम लोग बात करेंगे ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल के बारे में, उस पर भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे, गहन अध्ययन करेंगे, ठीक है।